हेलो फ्रेंड्स नमस्कार आज एक दम नई रिस्पी लेके आये हैं ट्रिक और टिप्स के साथ तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कि गांजर में परजुर मातर ना भीस यह पाया जाता है ऑर क्योंकी यह हो सेहत के लिए इस mbkt 11 kg ऐा ले लिया ओर इसी धुल ना है तो छिलके तयार कर लिए हैं अब इसका जो आगे और पीछे का होता हिस्सा ना इसे हम काटके निकाल देते हैं अपर हम बस्कार क्म देशे के काट के निकाल दिया है बस आब इसे हमें घिस लेना, इससे क्या होता है आसानी से घिस जाता है थोड़ा टाइम कम लगता है और इसे हमें क्या करना है इसको में पकाना ही और यह देखे जो डंडि पीछे वाली निकलती है नै इसें ठेटा दीचते हो जयदो थो भी दाफक है , और यह देखे को अगर्ण हमें रख़़ी और जुतनी आगप ऐसी इसे में बना देना हमें अचल दाल देना हमें अब लेयर झाहे पूर zaj देना हमें बेड़ में अब लेध के लिए और से उप्रोब एक बया देना क्या प्रड़किंगा ओब स cricket देना हो चिननी बिहें अपनल घर आजने डर और सरह किशिचनी में अपना खुद का पानी होता है तो जीनी और पानी मतलब दोनों मिलके अच्छे से मतलब पिखल जाएंगे जल्दी से इसे हमें दुबारा से कबर कर देना इसे क्या होगा मतलब गांजर जो है वो अच्छे से पक जाएगा अब हमें जो है दुबारा से हमें ढखना नहीं है ब इस जगह पे गाजा जब पक जाए तो आप इसे जब ठंडा हो जाए तिस्टोर करके फ्रीज में भी रख सकते हैं तो खराब नहीं होता जब भी कोई घर में महमान आए या घर में जब भी मन हो तो फटा फट खोया डाल के बना सकते हैं और गाजर कहलुआ बना के सर्व कर सक क्या करते हैं तो हम क्या करते हैं जो हटे में मलाई निकलती है ना मलाई हम इकठा करके फ्रीजर में रख देते हैं और उसी का जब इकठा हो जाता है उसी का हम खोया बना लेते हैं तो इससे समय की बच्चत हो जाती है और यह देखे से मतलब सूखा का लिये थे ते एक चम जिसमें हम दूर डालेंगे बहुत अच्छा मतलब इसमें कलर भी आजाएगा और टेश्ट भी मतलब अच्छा आजाएगा और इसमें हम एक कटोरी के लगभग इसमें हम खोया डाल दिया है जितना चीनी डाले थे बस लगभग उतना ही डाले है तो खोया कम जादा भी कर सकत पाउडर डालेंगे तो जरूर डालेंगे बहुत अच्छा टेस्ट आता है अब इसमें चाहें आप ड्राइफूर्ट डाल सकते हैं नहीं डालना है क्योंकि मेरे बच्ची नहीं खाना पसंद करते हैं इसमें डालके और अब लासव से लास्वी इसमें हम एक चमस घी तो यह बस गर्मा गर्म हलुआ बनके तग्यार हो गया अपने फैमिली और गेस्ट के साथ इंज्वाइ करिए तो मेरी रेस्पी आप लोग को कैसे लगती हमें करमेंट जरूर किया करें मिलते हैं मगली वीडियो के साथ तब तक के लिए आपका दिन शुब हो